Gyanvapi परिसर में हिंदू मुस्लिम पक्ष ने मंदिर और मस्जिद का अस्तित्व साबित करने के लिए कई दावे किए हैं। इस स्पेशल स्टोरी में दोनों पक्षों के दावों के आधार पर आपको ज्ञानवापी की पूरी कहानी बताने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मैं हूं सोनाली ठाकुर और आप देख रहे हैं Hindi Khabar. बता दें कि जिस ज्ञानवापी परिसर का ये मुद्दा है उसी में मुस्लिम पक्ष की मस्जिद भी है। मस्जिद के ठीक बगल में काशी विश्वनाथ मंदिर है। दावा है कि इस मस्जिद को औरंगजेब ने एक मंदिर तोड़कर बनवाया था। ऐसे में आइए हम आपको शुरू से लेकर अब तक की इस विवाद की पूरी कहानी बताने की कोशिश करेंगे। पहले जान लीजिए विवाद। ज्ञानवापी विवाद को लेकर हिंदू पक्ष का दावा है कि इसके नीचे सौ फीट ऊंचा आदि विश्वेश्वर का स्वयंभू ज्योतिर्लिंग है। काशी विश्वनाथ मंदिर का निर्माण करीब दो हज़ार पचास साल पहले महाराजा विक्रमादित्य ने करवाया था, लेकिन औरंगजेब ने साल सोलह सौ चौसठ में मंदिर को तोड़वा दिया। दावे में कहा गया है कि मस्जिद का निर्माण मंदिर को तोड़कर उसकी भूमि पर किया गया है, जो कि अब gyanvapi masjid के रूप में जाना जाता है। याचिकाकर्ताओं ने मांग की थी कि ज्ञानवापी परिसर का वैज्ञानिक सर्वेक्षण कर यह पता लगाया जाए कि जमीन के अंदर का भाग मंदिर का अवशेष है या नहीं। साथ ही विवादित ढांचे के फर्श तोड़कर यह भी पता लगाया जाए कि सौ फीट ऊंचा ज्योतिर्लिंग स्वयंभू विश्वेश्वर नाथ भी वहां मौजूद है या नहीं। मस्जिद की दीवारों की भी जांच कर पता लगाया जाए कि ये मंदिर की है या नहीं। याचिकाकर्ता का दावा है कि काशी विश्वनाथ मंदिर के अवशेषों से ही gyanvapi masjid का निर्माण हुआ था। आपको बता दें कि इन्हीं दावों पर अदालत ने कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करते हुए आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से सर्वे करवाया था। चलिए जानते हैं इस विवाद को लेकर अब तक क्या क्या हुआ। काशी विश्वनाथ gyanvapi केस में उन्नीस सौ इक्यानवे में वाराणसी कोर्ट में पहला मुकदमा दाखिल हुआ था। याचिका में ज्ञानवापी परिसर में पूजा की अनुमति मांगी गई थी। प्राचीन मूर्ति स्वयंभू भगवान विश्वेश्वर की ओर से सोमनाथ व्यास, रामरंग शर्मा और हरिहर पांडे बतौर वादी इसमें शामिल हैं। बता दें कि कुछ महीने बाद सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में केंद्र सरकार ने पूजा स्थल कानून बना दिया। ये कानून कहता है कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अस्तित्व में आए किसी भी धर्म की पूजा स्थल को किसी दूसरे धर्म के पूजा स्थल में नहीं बदला जा सकता। अगर कोई ऐसा करने की कोशिश करता है तो उसे एक से तीन साल तक की जेल और जुर्माना हो सकता है। अयोध्या का मामला उस वक्त कोर्ट में था, इसलिए उसे इस कानून से अलग रखा गया था। लेकिन ज्ञानवापी मामले में इसी कानून का हवाला देकर मस्जिद कमेटी ने याचिका को हाई कोर्ट में चुनौती दी। बता दें कि उन्नीस सौ तिरानवे में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने स्टे लगाकर यथास्थिति कायम रखने का आदेश दिया था। दो हज़ार अठारह में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि किसी भी मामले में स्टे ऑर्डर की वैधता केवल छह महीने के लिए ही होगी, उसके बाद ऑर्डर प्रभावी नहीं रहेगा। इसी आदेश के बाद दो हज़ार उन्नीस में वाराणसी कोर्ट में फिर से इस मामले में सुनवाई शुरू हुई। दो हज़ार इक्कीस में वाराणसी की सिविल जज senior division fast track कोर्ट से gyanvapi masjid के सर्वेक्षण की मंजूरी दे दी गई। आदेश में कमीशन नियुक्त किया गया और इस कमीशन को छह और सात मई को दोनों पक्षों की मौजूदगी में श्रृंगार गौरी की वीडियोग्राफी के आदेश दिए गए। दस मई तक अदालत ने इसे लेकर पूरी जानकारी मांगी थी। बता दें कि छह मई को पहले दिन का ही सर्वे हो पाया था, लेकिन सात मई को मुस्लिम पक्ष ने इसका विरोध शुरू कर दिया। मामला कोर्ट पहुंचा। बारह मई को मुस्लिम पक्ष की याचिका पर सुनवाई हुई। कोर्ट ने कमिश्नर को बदलने की मांग खारिज कर दी और सत्रह मई तक सर्वे का काम पूरा करवाकर रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया। बता दें कि कोर्ट ने कहा कि जहां ताले लगे हैं वहां ताला तोड़वा दीजिए। अगर कोई बाधा उत्पन्न करने की कोशिश करता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई करिए, लेकिन सर्वे का काम हर हालत में पूरा होना चाहिए। वहीं चौदह मई को सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका पर तुरंत सुनवाई से इनकार कर दिया। याचिका में gyanvapi masjid में सर्वे पर रोक लगाने की मांग की गई थी। शीर्ष अदालत ने यथास्थिति बनाए रखने से इनकार करते हुए कहा था कि हम बिना कागजात देखे आदेश जारी नहीं कर सकते। अब मामले में सत्रह मई को सुनवाई होगी। बता दें कि चौदह मई से ही ज्ञानवापी के सर्वे का काम दोबारा शुरू हुआ है। सभी बंद कमरों से लेकर कुएं तक की जांच हुई है। इस पूरी प्रक्रिया का वीडियो और फोटोग्राफी भी हुई है। वहीं सोलह मई को सर्वे का काम पूरा हुआ है। हिंदू पक्ष ने दावा किया कि कुएं से बाबा मिल गए हैं। इसके अलावा हिंदू स्थल होने के कई साक्ष्य मिले हैं। वहीं मुस्लिम पक्ष ने कहा कि सर्वे के दौरान कुछ नहीं मिला। हिंदू पक्ष ने इसके वैज्ञानिक सर्वे की मांग की है। मुस्लिम पक्ष ने इसका विरोध किया। बता दें कि इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेईस को जिला अदालत ने हिंदू पक्ष की मांग को मंजूरी देते हुए ज्ञानवापी परिसर के वैज्ञानिक सर्वे का आदेश दे दिया। चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को जिला जज डॉक्टर अजय कृष्ण विश्वेश के अदालत ने बुधवार को फैसला सुनाया। जिला जज ने वादी पक्ष को सर्वे रिपोर्ट दिए जाने का आदेश दिया। पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को रिपोर्ट सार्वजनिक कर दी गई। बता दें कि रिपोर्ट के मुताबिक ज्ञानवापी में मंदिर का स्ट्रक्चर मिला है। इस पर हिंदू पक्ष ने खुशी जताई है। इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को वाराणसी जिला अदालत ने हिंदू पक्ष को व्यास तहखाने में पूजा करने की इजाजत दी थी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे ऐसी तमाम खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए Hindi Khabar.